कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और इस चैनल पर जो है हम आपको पूरा कॉम्पिटिशन जो लैप टेकनिसियन का गॉर्मेंट कॉम्पिटिशन एक्जाम जो होते हैं और आपके कॉलेजिस में जो एक्जाम होंगे तो बहुत ही बेनेफिट होने वाले हैं जो हमने सीरीज स्टाट किये हैं MC की उसका अभी बहुत लंबा चलेगा बहुत सारे लाखों सवाल हम कंप्लीट करेंगे जिससे आपको तैयारी कंप्लीट होगा और आप एक्जाम फाइट कर सकत हैं बहुत ही आसानी से एक्सप्लेइन करके दे रहे हैं सारे को सारे कोश्चन को तो सकता है पांच को सबसे की आपको सबसेंगा को बहुत है हैं इस stocias कैनले भी पांचरी में होता है तो ये एक्स्टेप processing का जो step होता है सारा कुछ detail explanation मेरे में चनल पर lab technologist दिने इस पर आपको मिल जाएगा सारा step by step मैंने आपको समझा दिया है किस का तरीके से जो है tissue processing होता है फिर भी हम यहाँ पर short में थोड़ा बहुत बात कर लेते हैं जैसी कि आपका infiltration और impregnation ठीक है तो ज्यादा सफाई से आपको लिखा हुआ नहीं देख रहा होगा कोई बात नहीं आपको समझ में आ रहा होगा voice clear है ठीक है तो filtration उसके बाद sorry fixation उसके बाद dehydration clearing infiltration और impregnation यह आपके main step होते हैं tissue processing अब यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा dehydration तो आपके processing में आता है fixative भी आपके processing में आ गया और उसके बाद clearing भी आपके processing में आ गया ठीक है तो oxidation जो है आपके इसमें process में नहीं आ रहा है मतलब आपका answer जो है यहाँ पर c वाला बिलकुल correct हो जाएगा मतलब c वाला option इसमें oxidation है जो आपके tissue processing में नहीं आता तो option c जो है आपका correct answer है तो ज़्यादा कुछ हम बात नहीं करेंगे थोड़ा कुछ में आपको बता देता हूँ तो यह dehydration की जो process है जैसे कि आपको पता है fixative जो है हम 10% formula में करते हैं basic ठीक है तो यह question में पूछा जाता है तो यह आप याद रखिएगा उसके बाद dehydration की अगर हम बात करें तो dehydration जो है आपके जैसे की बढ़ते हुए cream में यह होता है alcohol का ठीक है 70% 80% उसके बाद 90% उसके बाद absolute alcohol तो यह alcohol का जो है बढ़ते हुए cream में आपका रखा रहता है जिससे हम dehydration की process complete करते है तो fixation आपको मैंने बता दिया उसके बाद जो हमारा clearing होता है तो clearing जो है हमारा process जाइलीन एक clearing agent होता है जिसके द्वारा हम clearing करते हैं tissue को ठीक है तो important है यह भी सावल आपसे पूछा जा सकता है उसके बाद हमारा जो था process infiltration और impregnation तो वो जो है हम करते हैं paraffin wax से किससे करते हैं paraffin wax से ठीक है तो यह सवाल पूछा जाता है अकसर तो melting point जो है 54 से लेकर 60 तक रहता है इसका melting point ठीक है तो यह वो आप याद रखिएगा अलग बुक में अलग अलग दिया हुआ है तो वो भी आप जरूर पढ़िएगा उसके according जो है आप अंदाजा लगा सकते हैं कितना जो है इस tissue processing आपका tissue को अलग-अलग हम reagent से पास कराते हैं तो इस process को tissue processing बोलते हैं ताकि वो embedding करके माइक्रोटोमी उसको असानी से कर सके तो यह हमारा परपस होता है tissue processing का detailed video आपको देखना है classes का complete तो आपको मेरे मैं Channel पर मिल जाएगा तो इसका answer आपको पता चल गया हम अगले सव आपको यह बिल्ड इस्मियर आपको बनाते है तो आपका बलेड इस्मियर बनता है तो यह टंग सेप में बनता है तो यह आप पूछा रहा है कि इसका जो लेंथ होता है वो कितना है अगर आपने ऊची की बुक पढ़ा होगा तो इसमें डिटेल में दिया हुआ है कि किस तरीके से हम step by step bloody smear बनाते हैं ठीक तो इसको क्या-क्या process है कितने एंगल तक रखते हैं और कितना cm है तो इसका correct answer जो है आपका d आ जाएगा तो यहां पर आपको option देख रहा होगा d बल option जो है 3 से 4 cm जो है इसकी length जो है होनी चाहिए कितना 3 से 4 cm इसकी length होनी चाहिए यह ideal जो है आपका होता है तो यह आप याद रखिएगा एक्जाम में आपसे पूछा जाएगा ठीक है तो यह आपके एक्जाम में पूछा जाता है इसलिए आप इसको याद रखना इसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया था दूसरे जो सवाल मैंने आपको बताया इ तो एंगल इसमें पूछा जाता है, जो आप ये slide लेते हैं, और उपर एक slide आप रखेंगे, तो ये slide जिसके द्वारा आप slider जो होता है, जिससे आप smear बनाएंगे, तो उसका एंगल कितना होता है, वो भी कभी काल पूछा जाता है, तो उसको 45 तक हम लोग रखते हैं, तो य आप याद रखना है, एक्जाम में अगर पूछ लिया है, तो आप इसका answer दे पाएंगे, तो correct answer इसका मैंने आपको बता दिया, 3-4 है, ठीक है, एक से दो बिलकुल गलत answer है, ये बहुत कम है, 5-6 जादा हो जाएगा, 6-7 ये भी जादा हो जाएगा, तो ये सारे option आपके ग detection which of the following compound in urine, तो ये जो test होता है, ठीक है, तो ये आप से पूछा जा रहा है, ये आपने सुना होगा, कई लोगोंने नहीं भी सुना होगा, तो ये test हम किसको detect करने के लिए urine में करते हैं, ठीक है, तो urine का एक test है, तो किस चीज को हम detect करने के लिए ये test लगाते हैं, तो ये आ आपको एक-एक test का method और procedure आपको पता होना चाहिए, तब ही आप correct answer लगा पाएंगे, तो चलिए starting हम सुरू से कर लेते हैं, उसके बाद answer हम आपको बता देंगे, तो सबसे पहले जैसे कि sugar यहाँ पर दिया हुआ है, तो sugar को जो है, ये glucose जो है, ये आपको urine में दिखाई दे ये exam में पूछा जाता है, आप याद रखिएगा, ठीक है, अब इसके अगर method की बात करें, अभी हम सुगर ही देख रहे है, method की बात करें, तो benedict बहुत important method है, इसके बारे में detail हम बात कर चुके हैं, ज्यादा इसमें बात नहीं करेंगे, इसके आप compound, sorry, इसके जो composition है, व हमारा important method होता है, benedict test, ठीक है, और multi-step method से भी हम करते हैं, तो वो तो बात की बात है, लेकिन important हमारा benedict test है, ये भी exam में पूछा जा सकता है, तो ये भी हमारा question हो गया, और ये हमारा solve हो गया, तो इसको भी आप याद जरूर रखिएगा, ठीक है, अगले option की तरफ चलते ह हमारा option जो है, B number ketone body, तो ketone जो अगर इसके बारे में हम बात कर लेते हैं, ketone body, अगर आपके ketone जो है, urine में present होता है, तो उस condition को हम बोलते हैं क्या, ketone urea, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं ketone urea, तो ये भी exam में पूछते हैं, इसलिए आप इसको याद रखिएगा, अगर ketone आपके blood में present है, कहां पर, blood में, तो blood में present है, तो उस condition को हम बोलेंगे ketonemia, ठीक है, तो ये terms जो है, बहुत important है, ये आपके doubt के लिए सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए आप एक एक चीज़ों को अच्छे से ध्यान से पढ़ करके जाईएगा, ठीक है, तो हम तैयारी तो कर blood में हो, या फिर urine में हो, दोनों में अगर increase हो रहा है, तो उस condition को जो हम बोलते है, ketosis, क्या बोलते है, ketosis बोलते है, तो ये आप याद रखे, तीन चीज़े मैंने आपको बता दिया, ठीक है, तो ये exam में पूछे जाते हैं, इसलिए आप इनको याद जरूर रखिएगा, तो इसलिए मैंने बोल रहा है, कि आपको एक question से हम बहुत सारे question जो है, बना करके देंगे, ताकि आपकी तैयारी और भी बहतर हो सके, अब जो है, हम इसमें बात कर लेते हैं, अगला, कि इसके method का, ketone bodies, जो है, हम method, इसका method का नाम है, मैं आपको बता देता हूँ, nitro-proside tube test, ठीक है, या इसका modified नाम है, रुद्रास, ठीक है, तो ये नाम आपने सुना होगा, तो ये test जो है, रुद्रास टेस्ट जो है, हम ketone body के लिए करते हैं, तो दो चीजें clear हो गया, तो अभी तक तो आपका कोई भी option इसमें से नहीं आया, अब हम अगले option की तरफ चलते हैं बाइल साल्ट, तो बाइल साल्ट method बहुत important है, हैस method, ठीक है, तो ये आप लोगोंने सुना होगा, हैस sulfur test, ठीक है, तो sulfur powder होता है, जिसको हम add करके जो है, बाइल साल्ट का test हम देखते हैं, तो man channel पर सारे टेस्टों का detail आपको मिल जाएगा, वो आप जरूर देखेगा, urine examination म ठीक है, complete मैंने बता दिया है, physical, microscopical और आपके chemical examination, urine का किस तरीके से करते हैं, पूरा method मैंने explain करके दिया है, man channel पर जरूर जाएगे, उसमें भी बहुत सारे objectives में cover करके दिया हुआ है, तो ये जो है, बाइल साल्ट, अब आपका आखरी बचता है, वो है, बाइल पिगमेंट तो answer भी आपका bile pigment ही आएगा इसका, ठीक है, तो 28 का answer आपका D आएगा, अब bile pigment की बारे में हम बात कर लेते हैं, तो bile pigment जैसे की bilirubin और bilirubin आपने नाम सुना होगा, ठीक है, तो इसके लिए जो है, हम pouchettes जो test होता है, वो हम करते हैं, ठीक है, आपका इसमें magnesium sulfate और barium chloride दो reagents होते हैं, वो आपको पता होगा, और इसके अलावा जैसे की यहाँ पर नाम दिया हुआ है, जैमिलिन्स test, ठीक है, तो ये भी हम bile pigments के लिए जो है, ये test perform करते हैं, तो इसमें reagents जो है, आपका nitric acid होता है, ठीक है, nitric acid जो है, HNO3, ये आपको पता होना चाहिए, तो ये जो है, हम bile pigment के लिए करते हैं, तो ये clear हो गया, तो ये तो है, आपका answer इसका, आपका clear हो जाता है, अब जो है, हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं, 28 हो गया, अब जो है, हमारा सवाल अगला आता है, 29, तो 29 जो सवाल है, ये आप से पूछ रहा है, बहुत important है, हमेशा अक्स है, तो VDRL के बारे में आपको पता होना चाहिए, इसका full form भी आपको पता होना चाहिए, full form अधिक तर पूछा जाता है, बहुत आसान होता है, ठीक है, आप spelling भी याद रखिएगा, ठीक है, कोई mistake हो जाए, तो ध्यान रखिएगा, विनरल डिसीज, रिसर्च, लेबोरेटरी, टेस्ट, ठीक है, तो ये जो है, विनरल डिसीज, रिसर्च, लेबोरेटरी, टेस्ट, तो ये जो है, आपका VDRL का full form होता है, तो ये आप याद रखिएगा, एक्जाम में पूछा जाता है, और ये किसके लिए करते हैं, वो हम आगे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम option देख लेते हैं, option क्या-क्या है हमारे पास, तो option जो हमारे पास दिख रहे हैं, सबसे पहले यहाँ पर आपको rabies दिखाई दे रहा होगा, तो rabies जो होता है, एक virus है, ठीक है, rabies क्या है, ये एक virus है, और ये आपका bullet shape का होता है, बहुत important है यह याद रखिएगा bullet shape का होता है और उसके बाद single standard RNA genome होता है कौन सा single standard RNA तो यह आप याद रखिएगा rabid के बारे में ठीक है disease जो है rabid यह आपका cause करता है root of infection इसका जैसे की कोई भी rabbit हो गया वो काट दिया dog हो गया या other animals अगर उनके काटने से आपको rabid हो सकता है तो यह आप याद रखिए तो rabid के लिए जो है हम अगर diagnosis की अगर हम बात करेंगे rabid का तो वो जो है immunofluorescence के द्वारा हम इसका diagnosis करते हैं ठीक है और उसके अलावा immunofluorescence उसके बाद nagry bodies brain में ठीक है तो यहाँ पर मैं सारा चीज नहीं लिख रहा हूँ और उसके अलावा जो है आपका isolation अगर virus का करना है तो वो जो है आप intra cerebral inoculation माइस में जो है करके rabid का diagnosis करते हैं तो यह डीरल में बिल्कुल भी नहीं आएगा पहला उसके बाद है अगला option आपका सिफलिस तो सिफलिस जो है बिल्कुल correct answer है आपका 29 नंबर का ठीक है तो बी वाला option जो है आपका correct हो जाएगा यह आप याद रखिएगा answer कुन सा हो जाएगा इसको आप याद रखिएगा सिफलिस यहाँ पर आपका correct option हो जाएगा वी डीरल के लिए ठीक है तो वी डीरल के लिए जो सिफलिस की अगर हम बात करते हैं तो यह सिफलिस जो है cause होता है आपके trypanoma pallidum के कारण ठीक है तो यह trypanoma pallidum आपने नाम सुना होगा trypanoma pallidum जो होता है causative agent कहला जाएगा आपका सिफलिस का तो यह आप याद रखिएगा और इसके morphology के अगर हम थोड़ा कुछ बात करें तो यह होता है आपका spirocates ठीक है तो spirocate आप लोगों आपका light microscope होता है उसके दोरा आप देख नहीं पाते हैं इसको इसलिए आपको जो है इसके लिए negative stain करना पड़ता है तो negative stain के बारे में मैंने आपको detail में बता दिया है negative stain क्या होता है तो जैसे कि आपको India ink जो होता है ठीक है तो यह आपने नाम सुना होगा India ink और उसके अला background microscope का आप इस्तेमाल करते हैं dark ground जो microscope होता है उसका हम इस्तेमाल करते हैं और आपका जो silver night silver impregnation जो होता है method उसके द्वारा जो है आप staining इसको करके आप diagnosis इसका कर सकते हैं morphology अगर आपको देखना है तो trepynoma pallidum का तो यह important चीज़े हैं आप यह जरूर याद रखिएगा अब जो है हमारा इसका diagnosis वाला part जो है सिफिलिस की अगर हम बात करेंगे तो serological test serological जो test होते हैं इसमें वह important है तो जैसे कि VDRL ठीक है तो यह आपके serological test test होते हैं VDRL उसके अलावा आपका RPR उसके अलावा FTA ठीक है उसके अलावा आपका TPHA ठीक है उसके अलावा TPI तो यह जो है सब आप इनके full form जरूर याद रखिए यह सब serological diagnosis में आते हैं सिफिलिस के अगर पूछा जाएगा तो आपको option में आपको पता होना चाहिए ठीक है सबका full form में बता देता हूं आपको फिर भी याद कर लीजेगा लिख लीजे पढ़ लीजे ठीक है rapid plasma resins जो है आपका RPR का full form होता है FTA का जो है fluorescent trypanomal antibody absorption ठीक है तो यह FTABS उसके बाद TPHE की अगर हम बात करें तो trypanomapallidum hemagglutination assay हो उसके बाद आपका TPI आता है trypanomapallidum immobilization ठीक है तो यह आपका TPI हो गया तो यह सब full form है इनके आप जरूर याद रखिएगा तो इसका answer आपको पता चल गए VDRL test जो है हम syphilis के लिए करते हैं अगला option आपका typhoid है थोड़ा कुछ इसके बारे में भी हम बता देते हैं आपको तो typhoid के लिए हम test जो करते हैं वो VDRL test होता है बहुत important है इसके बारे में detail explain मैंने man channel पर किया हुआ है VDRL test कैसे हम perform करते हैं with practical आप जरूर जा करके देखिएगा तो यह जो है आपका salmonella के द्वारा cause होता है ठीक है तो salmonella जो है आपका इसके द्वारा यह cause होता है तो causative agent जो है salmonella typhi है इसका ठीक है टाइफी और paratyphi दो होते हैं वो आप याद रखिएगा इसको बोलते हैं typhoid fever इसके अलावा इसको और दूसरा नाम क्या है एंट्रिक fever यह बहुत important है एक्जाम में पूछता है इसलिए आप याद रखिएगा ठीक है एंट्रिक fever तो यह सारे चीजें हैं टर्म हैं जो इनके लिए इस्तेमाल करते हैं इसलिए हम explain करके दे रहे हैं ताकि आपको सारा चीज कवर हो जाए अगर हम इसको बात करें तो यह आपका gram negative बेसिलाई होता है कौन सा gram negative बेसिलाई आप इसको culture करते हैं मैं कौंकी अगार में इसके अलावा DCA ठीक है इसके अलावा XLD में भी कर सकते हैं और blood culture भी इसका कर सकते हो तो यह तो हो गया टाइफाइट के बारे में detail में जानकारी टाइफाइट बहुत important है साल्वनिला ठीक है तो आप इसको जरूर अच्छे से पढ़ लीजेगा और इसका practical भी exam में पूछा जाता है तो वो आप अच्छे से पढ़ लीजे उसके अलावा जो हमारा आता है well's disease तो यह क्या होता है कई लोगों ने नाम जो है पहली बहर सुना होगा लेकिन यह important है आपका आप लोगों ने lepto spira पढ़ा होगा sorry lepto spira ठीक है तो lepto spira में जो है आपको ये देखने को मिलता है विल्स डिसीज तो ये जब सीवियर कंडिशन हो जाता है लेटोस्पाइरोसिस ठीक है तो उसको जो है विल्स डिसीज कहा जाता है तो ये आप इंपोर्टेंट है आप इसको याद रखिए सब्दों को तो कभी अगर एक जाम में पूछ लिया तो आपको ऐसा ना होगी ये पता ना हो ठीक है तो ये टाइप आप बैक्ट्रियल इंफेक्शन है और इसके अगर हम बात करें तो अधिकतर जो है तो कल्चर भी आप इसमें करते हैं इनका और सीरोलोजिकल डाइगनोजिस में इलाइजा आ जाएगा ठीक है तो ये भी इसका करेक्ट आप्शन नहीं है तो ये आपको इतना दूसरा नाम क्या होता है वो भी आपको पता होगा थ्रॉम्बो साइट आपने नाम सुना होगा ठीक है तो इसमें जो है आपका एंसर में आपको बता देता हूँ ये वाला करेक्ट आप्शन है आपका 1.5 से लेकर 4.5 लैक ठीक है और दूसरा अलग अलग यूनिट में अलग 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 आपके बुक्स में भी देखने को मिल जाएगा ठीक है कहीं पर आपको जो है दो लाग पचास हजार से लेकर के आपको पांच लाग तक ठीक है पर क्यूबिक एम एम या फिर माइक्रो लीटर में भी देखने को मिल सकता है नॉर्मल डेंज तो वो आप याद रखिएगा अच्छी तरीके से अलग अलग यूनिट्स में भी आपको देखने को मिल सकते हैं तो इस तरीके से बाकी सारे अगर आपको जो है डिक्रीज प्लेटलेट्स काउंट दिखाई दे रहा है तो वो अलग-अलग कंडिशन में दिखाई दे सकता है जैसे कि मैं आपको पढ़के बता दे रहा हूं आपको जो है डिटेल में ठीक है जैसे कि थ्रॉम्बोसाइटोपीनिया हो गया तो इसको ब बोलते हैं एह अगर इंक्रीज होगा तो उसको बोलने के थ्रोंबोसाइटोसिस अब यह कॉन-कॉन से कंडिशन में होगा aplastic anemia megaloblastic anemia hypereisplenous और इसके बाद acute leukemia और immune thrombocytopenia तो यह पूछा जाता है आप मैं लिखके नहीं दे रहा हूं आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है, कौन-कौन से कंडिशन में घट सकता है, प्लेटलेट्स यह आप से पुछा जा सकता है, और उसके बाद जो है, एक होता है, इनक्रीज चंडिशन, इनक्रीज कंडिशन को जैसे मैंना बता दिया, थ्रोंबसाइटोसिस, तो यह जो है, आपको, polycythemia, chronic, myelogenous, leukemia में आपको देखने को मिल जाएगा आपका platelets count जो है बढ़ा हुआ ये भी बहुत important है आप याद रखिएगा ठीक है तो इस तरीके से 13 question sorry 30 question आपके complete हो जाते हैं आगे हम next video जो है जलत लाने की कोसिस करेंगे explanation और आप जो वीडियो में बने रहिए like, share जरूर करिए आप कोई सवाल है पकमेंट कीजिए अपने दोस्तों में share जरूर करना चैनल पर पहली बार आएं subscribe जरूर करना thank you so much